स्वामी प्रसाद मौर्य अभी तक रामचरित मानस पर टीका टिप्पणी करते थे, कर भी रहे हैं, लेकिन इनका मानसिक संतुलन इतना खो गया है कि अब साधु संत को कसाई और आतंकवादी भी कहना उन्होंने शुरू कर दिया है। कितनी दुख की बात है कि सनातन संस्कृति वाला देश में, ऋषि मुनि महात्मा साधुओं के देश में, संतों के देश में यहाँ के राजनेता साधु संतों को राक्षस, आतंकी और कसाई कह रहे हैं। इसका पुरजोर विरोध करते हैं, निंदा करते हैं और सरकार से मांग करते हैं कि उनके प्रसार पर रामचरित मानस जलाई गई है, अभी तक उनकी गिरफ्तारी नहीं हुई है। इनके बिगड़ते हुए बोल, बरबोलेपन समाज को बांटने का काम कर रहा है। मुझको लगता है कि इनको कहीं से फंडिंग हो रही है और वो फंडिंग इस प्रकार से हो रही है कि हिंदुओं को हिंदुओं से लड़ाओ, सनातन को तोड़ो। इनको आतंकियों के द्वारा फंडिंग स्वामी प्रसाद मौर्य को दी जा रही है, जिसके नाते लगातार स्वामी प्रसाद मौर्य समाज के खिलाफ, संस्कृति के खिलाफ, हमारे धार्मिक ग्रंथ के खिलाफ, साधु संतों के खिलाफ जहर उगल रहे हैं। पहले तो मैं उत्तर प्रदेश सरकार से और केंद्र सरकार से मांग करता हूं कि स्वामी प्रसाद मौर्य जी की बोल की जांच हो, क्योंकि मुझको डर है कि ये लोग दंगा फैलाना चाहते हैं और दंगा कराना चाहते हैं। इसकी जांच होनी चाहिए।